आज के प्रेस कांफेंस में उपस्थित भार्ति जन्ता पार्टी के वरिष्ट उपाध्यक्ष बिधायक और हमारे बस्तर सम्भाग के संगठन के परभारी आदने श्री स्यूरतन शर्मा जी आदने संजे श्रीवास्तो जी, अमिर जिम्नानी जी, अनुराग जी और इलक्रोनिक्स मेडिया और प्रेंट्स मेडिया के सभी बंधुगाएं आज की इस प्रेस कांफेंस में आप सबका अभिनंदन है आज की इस प्रेस कांफेंस के तीन विशें हैं उसमें पहला तो है कि भारत के एसोस्ची परधान मंतरी आदने नरेंद मोदी जी के सासन के कारकाल का साथ वर्स तीस मई को पुरा हो रहा है और दूसरे कारकाल का दूसरा वर्स कह सकते हैं और यह हमारे देश के लिए गोरों का बिशे है लेकिन वर्तमान में COVID महामारी चल रहा है इसलिए राष्टे नेतित्व ने कोई बड़ा उत्सो मनाने का निर्णे नहीं लिया है लेकिन हम लोग सेवा ही संगठन है इस अभिवान को लेकर और COVID के प्रोटोकाल का पालन करते हुए गाउं गाउं पहुंचने का निर्णे लिये हैं हमारी पार्टी ने इस अवसर में जो कारकम तय किये हैं मैं आप लोगों के सामने रखना चाहूंगा उसमें पहला तो है कि हमारी पार्टी इस अवसर में 30 मई को पूरे देश में एक लाख गाउं में पहुंचने का तय किया है जिसमें 36 गड में हम लोग 5000 गाउं तक पहुंचेंगे और यहां पर कारकम 30 मई के जगह पर 31 मई को होगा चुकि 30 मई संडे पढ़ रहा है उस दिन पूर्ण लोगडाउन है इसलिए एक दिन बढ़ा कर 31 मई को हम लोग 5000 गाउं में पहुंचने का परियास करेंगे और इन गाउं में पहुंचकर कोरोना के खिलाप जन जागरन का अभियान हमारे कारकरता चलाएंगे स्वक्स्ता अभियान चलाएंगे औक्सिजन और ताप मान अधिका जाँच ये सब कारकम करेंगे और इसमें हमारे जो सामसद गण हैं, विधायक गण हैं और जो हमारे जिला पंचाथ के अध्धक्ष, जिला पंचाथ सदस हैं, जनत्वत के अध्धक्ष हैं, नगरे निकाय के हमारे अध्धक्ष गण हैं, यह सब 31 मई को दो-दो जगह कारकम में सामिल होंगे, बाकी जगह ही हमारे बड़े निता एक या दो जग जाने का प्रयास करेंगे तो ये पहला पार्टी ने निर्ने लिया है और दूसरा कॉंग्रेस ने भरम खेलाया है वेक्सिनेशन के खिलाप में कि इससे मौत हो जाती है तो 31 मई को हमारे कारकरता जो भरम और विसेश कर ग्रामिन छेत्र में उसको दूर करने का प्रयास करेंगे लोगों को भरम को हटा कर जागरुपता उनमें लाकर अधिक से अधिको टिका करन करवाएं इसके लिए प्रयास हमारे कारकरता करेंगे और गाउं में सेवा ही संगठन है इस अभ्यान के तहट वहाँ पर फूट पेकेट, सुखारा प्रयासन कीट, मास का बितरन, सेनेटाइजर का बितरन ये सब काम भी पार्टी ने अपने हाथ में लिया है उसी तरह से चोथा जो कोबिट परभावित परिवार है उनसे मिलने का काम भी हमारे नेतागण, कारकरतागण करेंगे और जिस परिवार में कोरोना महमारी से ये भी हमारे नेतागण, कारकरतागण करेंगे और उनको किस तरह से साहता की जा सकती है ये भी हमारे कारकरता उहां पर देखेंगे और पार्टी ने भी तय किया है कि परभावित जो परिवार हैं कोबिट से उनका एक डाटाबेस भी बनाने का प्रयास हमारी पार्टी करे और केंद्रे नेत्तित्व ये तय किया है कि सवसर में रक्टदान सिविर भी जगा जगा पर लगाए जाएंगे विशेसकर हमारे जो मोर्चा और इवा मोर्चा के जो कार करता हैं वो बलट डोनेशन केंप भी लगाएंगे तो ये छे मुख्य बिंदू ये काम आने वाले 31 पार्टी के सभी नेतागंड, हमारे सामसच गंड, विधायक गंड और जो पंचायती रावद नगरीज निकाय छेत्रक के निर्वाची जनपरतिनी भी हैं और कार करता हैं ये सब काम करने वाले हैं तो ये पहला हो गया विशे और दूसरा विशे है बंगाल हिंसा के पच्छिम बंगाल में विधान सभा चुनाव में भार्ति जन्ता पार्टी को एतिहासिक सफलता मिली हैं हम लोग पिछले विधान सभा में मात्र तीन सीट वहाँ पर जीते थे और तीन सीट से सीधे 76-77 सीट में हम लोग पहुँच गये हैं और हम एक ला सकते हैं कि अगर वहाँ पर कांग्रेसार वाम पंथी टीमस्जी से अगर गडबंधन नहीं करते तो निश्चित रूप से भार्ति जन्ता पार्टी के सरकार वहाँ पर बनती लेकिन तीन सीट से 77 सीट में पहुँचना 25 सीट में विधी और घोट परतिसत 33 से अधिक यह भार्ति जन्ता पार्टी के लिए केतिहासिक उफलब दी है लेकिन इस भार्ति जन्ता पार्टी की जीत को तृन्बूर कांग्रेस, कांग्रेस और वामपथी पचानी पा रहे हैं और कम्नुस्ट तोर तरीके से मम्ता बनेर जी की जो टीन सी पार्टी है पूरे बंगाल में भारते जनता पार्टी कारकरताओं के उपर हिंसा का तांड़ो मचाया है कारकरताओं के निर्शंस, हत्या, दुसकर्म, लूट, उनके घरों को जलाना ये पराजित रूप से मलब वहाँ पर हो रहा है और जिससे बंगाल तबाह है और इसके खिलाब में भारते जनता पार्टी आंदोलन करने का निर्णे लिया और पुरूबिट प्रोटोकाल का पालन करते हुए आने वाले दो जून को एक बड़ा वीडियो कांफेंस कायोजन यहां पर करने वाले हैं 12 बजे से लेकर डेड़ बजे तक इसमें हजारों लोगों को हम लोग जोडने वाले हैं वर्ट्वल कांफेंस के माधम से तो ये दो विषए हैं और एक तिसरा विषए है इस तरह से अगी कुवीड महामारी चल रहा है और कई प्रदेशों में ये देखा जा रहा है कि जो कुवीड से पेडित परिवार है या कुवीड से परिवार में किसी की मिर्ठु हुई है या जो बच्चे अनाथ हो गए हें जिनके माता भी का दुनों जिवंगत हो गए, चोटे बच्चे हैं, तो इस सब की चिंता कई परदेशों में अच्छे से हो रही है। मांग करते हैं, कि ऐसे जो पोटवार आंगनबाडी कारकरता मितानी नोगरा, जो मलब जान को जुख्य में डालकर रोना युद्धा के रूप में फाम किये हैं, और वो मृत हो गए हैं, तो ऐसे परिवार को पांच लाक रुपे आमगर राशी दिया जाए, और एक ब्यक्ति को नोकरी दी जाए, और जो कोबिट महामारी से जिस परिवार में मृत हो गए हैं, उनके परिवार को एक लाक रुपिया सरकार दे, और अनात जो हो गए हैं बच्चे, उनके भी पिंसन, रासी और पढ़ाय लिखाई की चिंता इस सरकार करे, और जो कोबिट के मरीज हैं, आप लोगों के माद़ों की सरकार सो करते हैं, जैसे देश के अन्राज, ऐसे कोरोना महामारी से पेडित लोगों, मिर्तफों, अनात बच्चों की चिंता कर रहे हैं, और जो यहां 36 गड़में भी करें, तो आज के प्रेस का ये तीनों बिसे था, जो आप लोगों के सामने म अन्राज, आपकी हर बिमारी का संपून इलाज, वराइजन होस्पिटल, जल्वियार कोलोनी, कट अदलाब, रहे हैं